हेलो नमस्ते, Whatss Cooking Meeta के यूट्यूब चैनल में स्वागत है आपका। कैसे हैं आप सब दोस्तों? पनीर अंगारा सब्जी तो आपने बहुत खाई होगी। आज मैं बनाने जा रही हूँ पनीर अंगारा के चीज़ी बॉल्स। हाँ जी, ग्रेवी नहीं है, ये हम एक स्टार्टर बना रहे हैं।
बहुत बढ़िया होते हैं, अंदर से बहुत सॉफ्ट क्योंकि पनीर है, ऊपर से क्रिस्पी रहेंगे। छोटे छोटे मैंने कुलचों के साथ में इसको सर्व किया है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कैसे बनती है ये। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दो चम्मच सिर्फ मैंने लिया है दही। इसके अंदर हम सब मसाले मिला देंगे। हल्दी, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, देगी लाल मिर्ची कलर के लिए और गरम मसाला। मिक्स कर लीजिए अच्छे से। यहाँ पे आप कलर ऐड कर सकते हैं, मैं कलर ऐड नहीं करती हूँ, तो आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं कलर। दो चम्मच मैंने बेसन डाल दिया है इसके अंदर और अच्छे से हम मिला देंगे। पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं कीजिएगा इसके अंदर। 200 ग्राम्स करीब ये पनीर है, मैंने इसको हाथ से अच्छे से Crumpled कर दिया था। अब जो ये पेस्ट बनाया है सारे मसाले का, दही का और बेसन का, ये हम इसके अंदर डाल देते हैं। बेसन बाइंडिंग देगा इसको और सारे मसाले भी आ जाएंगे। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ दो चम्मच Cheese Spread. आप चाहें तो grated cheese भी ऐड कर सकते हैं। नमक और कटा हुआ हरा धनिया डाल करके सारा एक साथ में मिक्सचर मिला दीजिए ताकि अच्छे से सब पूरा मसाला इंकॉर्पोरेट अच्छे से हो जाए। तो यहाँ पे देखिए अब सब मिक्स हो चुका है। मैं यहाँ पे बीच में थोड़ी सी जगह कर रही हूँ ताकि यहाँ पे मैं रख सकूँ एक कटोरी और कोयला डाल करके इसके अंदर हम घी डाल देंगे ज़रा सा, ताकि हम इसको Dungaar कर सके। एक बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा हमारे पनीर अंगारे के बॉल्स में। एक मिनट भी नहीं रखना है आपको। और देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है, फ्लेवर खूब अच्छा आ गया होगा इसके अंदर। मेरे पास में CornFlour है, उस पर थोड़ा सा नमक डाल करके मैंने ये पानी डाल के Slury बना दी है। देखिए किस तरह से ब्रेड के क्रम्स ले लिए हैं ड्राई मैंने। और अब जो अंगारा है तो मिर्ची तो बनती है, तो मैंने इसके अंदर थोड़े से और Chilli Flakes डाल दिए हैं स्पाइसी करने। मिर्च आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। इसके बॉल्स जो आपको साइज़ चाहिए वो बनाइए और उसके बाद में हम इसको दो बार कोटिंग करेंगे। एक बार पहले Slury में डालेंगे, Bread Crumbs से कोट करके फिर दोबारा सेम करिएगा। इससे ये होगा कि हमारा पनीर और चीज़ का मिक्सचर जो अंदर से इतना सॉफ्ट है वो ऊपर से क्रिस्प हो जाएगा और अंदर से मलाई की तरह सॉफ्ट। बारह करीब मेरे ये बॉल्स बने हैं। दस मिनट के लिए इसको फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तेल गरम हो गया है, अब मैं इसको फ्राई कर दूंगी।
दोनों तरफ से अच्छे से मीडियम आंच पे फ्राई कर लीजिएगा। ज़्यादा भी नहीं हमको पलटना है, नहीं तो ये फट जाएगा। तो ये देखिए दोनों तरफ से फ्राई हो गए हैं, गोल्डन ब्राउन कलर बहुत सुंदर आ गया है। ये छोटे-छोटे देखिए मैंने कुलचे बनाए थे। पनीर अंगारा है तो सिर्फ वो कैसे सर्व करें, तो हम कुलचों के साथ, अपने मिनी कुलचों के साथ पनीर अंगारे बॉल सर्व करेंगे। तो यहाँ पे मेयोनीज़ का मैंने पाइपिंग बैग ले लिया है, उसमें डाल दिया है मेयोनीज़। यहाँ पे आप चाहें तो मेयोनीज़ के अंदर केचप या हरी चटनी मिला कर के भी इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। ये ऑप्शनल है, आप जैसा चाहें सर्व करिए। हरा धनिया से फाइनली इसको हम गार्निश कर देते हैं। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। तो बताइए कैसे लगे आपको मेरे पनीर अंगारा Cheezee Balls, है ना मज़ेदार? कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए कैसा लगा आपको ये। लाइक शेयर सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर कीजिए। बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा ताकि नोटिफिकेशंस आपको मेरे अपलोड्स के मिलते रहें। Thank you so much. Stay connected with Whatss Cooking Meeta.